सर्च कीजिए मेरा चैनल और सब्सक्राइब कीजिए टेक इंफो एडियू को और बेल आइकन को दबाईए रोजाना मुबाइल कंप्योटर टेकनोलोजी से रिलेटिड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दुसतो आज की डेट में हम MX Player तो यूज़ करते हैं लेकिन हम MX Player के बारे में सिरφ इतना की जानती है कि वीडियो प्ले की यहांसे अगर इसे स्वाइब करते हैं तो इसकी blurredness बढ़ जाती है इधर से स्वाइब करते हैं तो though बढ़ा जाता है अगर इसे स्वाइब करते हैं ऐसे तो वीडियो फॉरवर्ड या रिवाइंड हो जाती है लेकिन दोस्तों इसके इलावा भी बहुत कुछ है इसमें यह देखें जैसे कि यह जानना हमारे लिए ज़रूरी है कि इसके इडिन फीचर ट्रिक्स क्या है तो आज आप यह वीडिय करते हैं दोस्तों आज का हमारा सबसे पहला जो ट्रिक्स है या इसका हेड़न फीचर है वह है इस एमेक्स प्लेयर की के कलर को चेंड करना है तो जैसे यह आप देख सकती है कि वाइट वाइट है तो इसके लिए हमें यहां पर यह तीन डॉट वाली मेनियो को क्लिक करना है सेटिंग में जाना है और यहां पर लिष्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह पहली यह ओप्शन आ रही है इस पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको काफी सारी ऐसमें मिल जाती है यहां पे अगर मैं आप ब्लैक कर देताangel को आप डैक जा कर देखेंगे तो इसकी यह theme अच्छी लग रही है, मतलब white से काफी अच्छी है, अगर आप कोई और theme चेंज करना चाहते हैं, तो setting, list, theme और यहां से कोई और select करते हैं, यह देख सकती हैं कि blue और black हो गई है, तो यह काफी अच्छा feature है, जो हम में से बहुत से दोस्त नहीं जानते हैं, उसके बाद हमारा अगला feature है, कि हम जब पहले MX player यूज करती हैं, उसमें जब हम वीडियो चलाती हैं, तो double tap to pause play हम कर सकती हैं वीडियो को, लेकिन इस बाद जो निया MX player है, उसमें ऐसा नहीं है, उसकी आपको setting करनी पड़ती है, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं, उपर तीन डॉट वाली menu को क्लिक करती हैं, यहां पर display को क्लिक करती हैं, setting में जाती हैं, और यहां पर आपको control में जाना है, जैसे कि आप उपर देख सकती है control, तो यह volume के नीचे double tap to play force, इसे आप चेक कर रहें, बैक चले जाती है, आप देखती है, डबल टैप किया, डबल टैप किया, प्ले रहो, यह भी feature एक new feature है, जो पुरानी MX में था, अब जो निया MX आया है, उसमें नहीं, दोस्तों उसके बाद हमारा जो अगला इसका hidden feature है, व हम इसे अपनी मर्जी से customize कर सकती है, जैसे ही आप उपर और नीचे देख सकती है, ब्लैग बार आ रही है, तो हम इसे अपनी मर्जी से भी customize कर सकते है, तो इसके लिए हम setting में जाते है, यह 3 dots पर क्लिक करती है, display में जाती है, उसके बाद setting, सेटिंग में जाने के बाद यहां पर स्टाइल और स्टाइल में यहां पर आप देखते हैं प्री सेट इसे हम डिफाल्ड की जगह पर कर देती हैं इनवर्स तो आप देख सकती है कि इसका जो है वो ले आउट थोड़ा सा चेंज हो गए अब यहां से हम इसे कस्टमाइज भी कर सकती है अपनी मर्जी से हम यहां पर अगला फीचर जो है वो है बूस्ट वालियू मतलब अगर आप एक वीडियो देखती है वीडियो में प्ले करके देखते हैं तो यहां पर हमारा वालियू जो काम कर रहा है वो सिरफ 15 पर सट तक जा रहा है तो हम इस वालियूम को 30% तक भी लेकर जा सकती है तो इसके लिए यहां पर हमें सेटिंग में जाना होगा यहां पर सेटिंग फिर डिगॉडर और यहां पर इसे जो है हमें आपका यह अंचेक होगा यूज एच डव्यू प्लस डिगॉडर इसे आपने चेक कर देगा मैं इसे बैक जाता हूँ बैक जाने के बाद वीडियो को दुबारा प्ले करता हूँ और यहां पर आपको ऊपर एच डव्यू ऑप्शिन में इस पर क्लिक कर दिजिए क्लिक करने के बाद एच डव्यू प्लस डिगॉडर पर क्लिक कर दिजिए तो अब हमारा वॉल्यूम जो है पहले 15 परसेंट तर जाता था अब हम इसे 30 परसेंट तक भी लेकर जा सकते हैं यह भी काफी अच्छा फीचर है कि हम अपने वॉल्यूम को बूस्ट करवा सकती है दोस्तों उसके बाद हमारा अगला फीचर है कि बेबी लॉक मतलब जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में स्क्रीन पर टच कर रहा था तो वो एनिमेशन सी आपके सामने आ रही है तो वो लगाने के लिए जिससे बच्चे बहुत अट्रक्टिव होते हैं बच्छों को आद दिस्प्ले, दिस्प्ले में जाने के बाद उसकी सेटिंग, सेटिंग में जाने के बाद आप जाएंगे कंट्रोल में, कंट्रोल में जाने के बाद यहां पर आपकी बाइडिफाल्ट जो है वो होगी लॉक पर लेकिन आपने यहां पर कर देना है गेट्ट लॉक प्लस लेंगे यह देखें ताकि बच्चों को यह आदत होती है कि वीडियो देखते होगे स्क्रीन पर हाथ लगाना तो वह काफी इनको अच्छा फील होगा लेकिन इसको अनलॉक करने का तरीका जो है वह बहुत ही मुश्किल है थोड़ा सा वो देख लीजिए कि हम इसे क्लॉक वा आप इसे आफ करने की कोशिश करेंगे तो यह जल्दी आफ नहीं होगा ठीक है इसके लिए हमें क्लॉक वाइज यहां पर टेच करना पड़ेगे फिर जाकर हमारी जो सेक्रीन है वह एमेक्स प्लेयर की वह अनलॉक होगा तो दूस्तो अगला जो फीचर है हमारा वह है डब डबल टैप हो तब ही हम वीडियो से बाहर है तो इसके लिए हम सेटिंग में जाएंगे फिर दुबारा हम इसकी सेटिंग में जाएंगे और यहां पर प्लेयर में जाकर यहां पर देख सकते हैं डबल टैप दा बैक बटन तो इसे हम चेक कर देते हैं अब दुबारा जाकर वीडियो प्ले करते हैं तो हमारा अगर यहां पर हाथ लग भी जाता है बैक बेटन पर तो बैक नहीं होगा इसके लिए हमें यहां पर डबल टैप करना होगा फिर हम वीडियो से बाहर है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि आज की एमेक्स प्लेयर के लिए वीडियो आपको काफी पुसंद आई होगी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और अगर आपका कोई भी सवाल वह या राय हो तो वीडियो के नीचे कोमेंट जरूर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए क्योंके मैं आपके लिए अनुगाने यहां पर इसी तरह की इंट्रेसिंग वीडियो लेकर आता रहता हूं तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही ने झाल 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 झाल